हेलो डिया स्टुडेंट वेलकम टू वर्ड एडुकेशन अकेडमी तो इस्टुडेंट आज हम करने वाले हैं क्लास 10 की मैट्स और जिसमें आज हम सीखेंगे कि हम लोग जीरोस कैसे फाइंड आउट करते हैं बच्चे को बहुत सादा प्रोब्लम आती है कि जीरोस किस तरह स फाइंड आउट करते हैं तो चलिए बिना देरी के फड़ा फट से स्टार्ट करते हैं मैं एक पॉलिनोमिया लेने वाला हूँ और उसके जीरोस फाइंड आउट करके मैं आपको दिखाऊंगा और उसके अलावा मैं आपको साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि हम लोग रिले किस तरह से फाइंड आउट करते हैं वो भी मैं आपको समझवाने पाना हूँ आज के इस वीडियो में तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग तो देखें मैं एक आपके लिए एक पॉलिनोमिया ले रहा हूँ ais square plus 7x plus 12 तो easy लेंगे तो आप लोग को जल्रे समझ में आएगा ठीक है धीरे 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 हम लोग और भी पॉलिनोमिया से हम लोग सीखेंगे तो देखे सबसे वहले हमें इसके 0 कैसे find out करना है आपने क्या करना है, सबसे easy work आपने करना है, यह जो 12 देख रहे हैं यहाँ पर, इस 12 की multiply करेंगे आप यहाँ पर, यहाँ आपको क्या दिख रहे है, 1, यहाँ पर कोई number नहीं है, तो 1 है समझ लीजिए, ठीक है, जिसका कोई नहीं होता है, उसका कोई होता है, भगवान होता ह हूँ, तो मेरे को क्या मिला 12 मिला, multiply करने के बाद, अम मुझे कुछ ऐसा करना है, ऐसी tables ढूनिए, जिनके, जिन में मतलब 12 आता हो, so 2 से start करते हैं, जैसे कि 2, 6 जा हमारा हो गया, 12, right, इसके अलाबा हमारा, 6, 2 जा भी होता है, इसका opposite कर लेते हैं, मैं सब लिख होंगा, ट 3, 4, 12, 4, 3, 12, वैसे आपको एक ही पार लिखनी जरूरत होती, दो बार opposite लिखने के जरूरत नहीं होती, अगर 3, 4 जा होगे, तो 4, 3 जा लिखने के कोई जरूरत नहीं है, बट मैं आपके लिख रहा हूं ता कि आपको जल्दी अच्छी समझ में आ जाए, ओके तो मैंने ये इन में से कोई ऐसा पेर लेना है कि जिसको आप प्लस करो या माइनस करो और आपका क्या बन जाए, बीच वाला 7 में जाए, तो देखो, अगर मैं 2 को और 6 को प्लस करता हो, तो मुझे क्या मिलेगा, 8, तो 8 तो हमें चाहिए नहीं आपे, same 6 और 2 को करता हो, तो भी 8 मिल रहा तो मतलब मेरे लिए ये भी बेकार है, ये भी बेकार है, इसके अलावा देखो, 3 और 4 को प्लस करता हो, तो मुझे 7 मिल रहा है, मतलब मेरे लिए ये वाला पेर बिलकुल accurate रहेगा, 4 और 3 भी 12 होता है, तो ये भी accurate रहेगा, 12 और 1 13 होता है, ये 12 में से 1 माइनस करो, तो 11, तो प्लस माइनस करने पर मेरा 7 नहीं आ रहा है, तो ये भी बेकार है, मेरे पास से 2 पेर निकल का है, 3, 4 और 12, और 4, 3 और 12, मैं इन दोनों में से जोन सा मेरा मन करेगा, मैं वो पेर ले सकता हूं, तो हम लोग उपर वाला ही ले ले लेती है, ठीक है, नीचे वाल लेना चा तो मेरा 3 और 4 बनाता, ठीक है, अब आपने करना क्या है, ये जो x आपका है, इस x square को आप as it is रखेंगे, इस से आपको छड़चा नहीं करने, सेम ये वाला 12 भी आप as it is रखेंगे, इस से भी छड़चा नहीं करने, हमने बीच वाले को break down किया ना, किसमे 3 और 4 में, 3 और 4 कितनी होते है, 7, तो हमने क्या किया, plus 3x plus 4x, और ये वाला जब plus का sign है, ये तो हमारा as it is आई जाना है, अब आया समझ में आपको 7x को plus 7x को मैंने डिवाइड करती है, 3x और 4x, क्योंकि यहाँ पर x था, इसलिए इन दोनों के साथ x जरू, आए बध्यान रखना, तो आप 3x और 4x हो जब आप प्लस करते हैं, आपके फ़र 7x मिल जाएगा, अब आपने करना क्या है, इनकी करनी है आपने grouping, grouping किस तरह से करेंगे, इधर से 2 का एक पेर, इधर से 2 का एक पेर, और इधर से 2 का एक पेर, sign आपका बीच में प्लस का रह जाएगा, बस ठीक है, आपने इधर, इधर से पेर बना लेने हैं, ये काम भी आपका खतम हुआ, अब दूसरा काम जो आपने करना है, वो थोड़ा सा different होगा, क्या करना है, अब आपने इन दोनों में से common निकालना है, अब मैं आपको common निकालना से कहूं, कि हम लोग common कैसे निकालते हैं, तो next sheet पर मैं आ अब आला, ये जो आपको इधर given है, ये जो आपको given है, x square plus 3x, पहले मैं पूरा का पूरा ये उधर लिख लेता हूँ, इस में से इन दोनों में से मुझे common निकालना है, तो देखो कैसे निकालनेंगे, x square plus 3x, ये ही था न, इन दोनों में से में कुछ common चाहिए, तो common कैसे निकालेंगे, जो x square है, पहले मैं यह देखता हूँ कि मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, आप इसको लिख सकते हैं, x multiply x, and 3x को आप कैसे लिख सकते हैं, 3 multiply x, अब आप क्या देखेंगे कि दोनों में कुछ न कुछ common आया, क्या common आया, यहाँ पे देखें, दोनों में x common आ रहे तो मैं क्या करूँगा, इस x को लिख लूँगा, बाहर, क्या करूँगा, इस x को बाहर लिख लूँगा, तो देखो, मैं इस x को एक बाहर लिख लूँगा, क्यो दोनों में common है, तो एक यी बार लिखूँगा, अब देखो, यह वाला जो x square है, ठीक है, इसके पास क्या ब तो यहां पर हमारा आ जाएका 3 तो यह हमारा हो गया x x plus 3 ओके अब इसको अपनी आंसर शीट पर पुट कर देता हूं डारेक्ट ओके तो मेरे पास क्या कोमन आया x कोमन आया था यहां पर मेरे पास बचा था x और यहां पर बचा था 4x plus 12 4x plus 12 में जामें कोमन लेना है 4x plus 12 ओके तो देखो कैसे करेंगे सबसे पहले 4x हम लोग यहां लिख लेते हैं is equal to 812 हम लोग यहां लिख लेते हैं अब हम लोग क्या सोचेंगे कि हमें क्या करना है हम यहां पर 4 multiply x लिखेंगे इसको क्या करो कि क्योंकि 4 को भी हम लोग breakdown कर सकते हैं और parts में पीछे की तरफ हमारे पास कुछ इस तरह का breakdown करने के लिए कोई digit थी नहीं तो slim ने नहीं करा 3 था 3 को हम divide और ज़्यादा breakdown नहीं कर सकते थे तो 4 को हम लोग 2 multiply 2 लिख सकते हैं इसको आप करोगे कैसे इसको आप कर सकते हो prime factorization जो आप last classes में पहले भी सीख चुके हो जैसे की 4 को आप कर सकते हैं 2 2s are 4 and 2 1s are 2 तो यह तो सभी को आती है तो आपके बस क्या बना 2 और 2 बना तो आप यहां लिखेंगे 2 multiply 2 इसके लावा यहां और क्या बचा एक्स बचा इस एक्स को आप यहां पही लिख लेंगे ओके नेक्स नीचे वाले के साथ भी आपको सेम यही condition करनी है सबसे पहले क्या करेंगे 12 12 के कितने factors हो सकते हैं करतीजिए 2 6 is 12 2 3 is a 6 and 3 1 is a 3 बस आपके पास क्या बने 2 multiply 2 multiply 3 आपके पास यह factors बने ठीक है मैं इसको raise कर देता हूँ अब आपने करना क्या है यहां पर यह काम comment देखे क्या आया आपके पास जो comment आ रहा है वो आ रहा है एक तो 2 इधर से यह वाला 2 ओके इसके अलब आपके पास कुछ comment नहीं आ रहा तो यह वाला 2 को आपके लिए 2 और multiply में यह वाला जो 2 comment आया यह वाला 2 2 तू जा कितना हो गया 4 मतलब आपके पास 4 comment आएगा कहने का मतलब यह है तो हम क्या लिखेंगे यहां पर क्या comment आपके पास यहां पर 4 ठीक है अब यह बताएए 4x है 4x के पास क्या बचा x तो 4x के पास सिर्फ x बचा तो मैं अंदर x लिखूंगा plus 12 12 के पास क्या बचा 3 तो मैं अंदर 3 लिखूंगा ठीक है 12 के पास क्या बचा 3 बचा तो मैं 3 लिख दिया मेरे पास क्या आया 4 x plus 3 अब आपको कैसे पतल लएगा कि आपने common ठीक लिया या ने लिया तो इसको चेक कर सकते हम लोग कि आपकी इधर वाला और इधर वाला bracket बिल्कुल सेम आना चाहिए अगर सेम आ रहा है तो आपने common बिल्कुल ठीक लिया मतलब x plus 3 और x plus 3 यहाँ दोनों तरफ common आ रहा है मतलब कि आपने बिल्कुल सही condition यहाँ पर follow कर रही है बिल्कुल सही rule follow किया है next अब आपने क्या करना है अब आपके zeros बस find out होने ही वाले हैं बहुत last step पर हम लोग पहुच गए है अब देखो यहाँ पर यह वाला और यह वाला bracket बिल्कुल सेम हैगा अब आप क्या लिखोगे यहाँ पर लिखोगे x plus 3 एक बार इसको लिख लो क्योंकि यह भी है यहाँ पर भी और यहाँ पर भी एक बार लिख लोगे और जो बाहर है बाहर क्या है x plus 4 इसको एक सा लिख लो x plus 4 धियान रहे हैं कि जब यह लिखोगे तो बीच में कोई sign नहीं रहेगा कभी या बीच में plus या minus का sign यहाँ पर put कर दो तो यहाँ कोई sign नहीं आएगा तो आप क्या आपके आस x plus 3 और x plus 4 आपके पास आगया है x plus 3 और x plus 4 आगया है x plus 3 and x plus 4 हमारे पास आचुका है अब आप इन दों को क्या करेंगे लिखेंगे कुछ इस form में क्योंकि zeros fine करने तो x plus 3 इनको 0 के equal रखेंगे zeros fine करने के लिए 0 के equal रखना ज़रूरी है नहीं रखेंगे तो zeros नहीं आएंगे आप देखो x की value क्या आजएगी यहां से 3 minus 3 क्योंकि plus में उठके उदर जाएगी तो किसमें minus में change उठ रहेगी x is equal to minus का 4 तो आपके zeros क्या आगए आपके zeros आगए minus 3 and minus का 4 तो यह थे आपके zeros कहने का मतलब यह है कि आपको x की values find out करनी है आपके zeros आजएगे अब आउपर यहां देख सकते हैं अब हमें पता कैसे लएगा कि हमारे zeros कितने आएगे तो देखो quadratic equation है इसकी power देखो power कितनी है starting में 2 है अगर power 2 है तो आपके 2 जिरो आएगे power 3 है तो 3 जिरो आएगे power 4 है तो zeros आएगे खतम बात आप इस power को देखकर धिहान से पहचान सकते कि कितने zeros हमारे आएगे ओके तो यह थे हमारे zeros फ़ें करना आपको relation बता देता हूँ relation बताने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा relation के लिए देखो आपने करना क्या होता है बहुत easy सा concept है जो आपके बास zeros आये है zero आपके बास क्या आये थे फिर से देख लेते है zero आपके बास आये थे minus 3 and minus 4 तो पहले मैं zeros को यहाँ पर लिख लेता हूँ minus 3 and minus का 4 इन zeros का जब आप sum कर देते हैं और इनको एबर multiply एबर sum करना होता है alpha plus beta sorry alpha plus beta is equal to minus b upon a यह formula होता है sum का तो आपने क्या निकालना sum of zeros आप उपर heading लिखेंगे sum of zeros आपने zeros का sum निकालना है तो alpha plus beta आप लिखेंगे और side में यह लिखतेंगे तो आपके पास समझ लो कि alpha आपके पास यह है और beta आपके पास यह है ठीक है तो alpha की जगा आप क्या लिखेंगे 3 minus 3 और beta की जगा क्या लिखेंगे plus minus का 4 bracket में बंद कर लिए दो numbers को is equal to gather minus b upon a का क्या मतलब है तो equation में हम लोग वापिस चलते हैं देखो equation में यह जो हमारा होता है first one term यह हमारा a होता है second वाला b होता है and third वाला c होता है तो हमारा क्या है minus b upon a तो b हमारा क्या 7 तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे minus 7 क्यूंकि minus formula वाला और a हमारा क्या ऐगा यहाँ पर a हमारा कोई number है यह अधि मतलब 1 हाइगा तो हम लोग यहां लिखेंगे 1 यह हमारा relation कैसे find out होगा आप देखिए यह जो है minus plus minus plus minus and minus minus plus जब आप इसको solve करेंगे तो आपको minus 7 इधर मिल जाएगा इसको solve करने के बाद और इधर देखेंगे तो minus 7 के division में क्या है 1 और 1 की कोई value होती ही नहीं है तो हम क्या लिखेंगे minus 7 जब आपके पास दोनों sides equal आ गई तो समझ लिजे relation आपका विल ठीक है यानि इस equation के 0 है अगर यह equal नहीं हो आते तो हम समझ जाते कि यानि कि अभी जो हमने 0s find out कर रहे हैं वो हमारे सही नहीं है तो यह तो हमने sum निकाला same as it is हमें product भी निकालना पड़ेगा sum निकालने वाए product भी निकालना पड़ेगा तो 0 क्या थे हमारे हमारे पास 0 थे minus 3 and minus 4 minus 3 and minus 4 तो आप लिखेंगे minus 3 and minus 4 y come alpha आपका यह है एंड beta आपका यह है ठीक है इसमें आपको product निकालना होता है alpha multiply बीटा और c आपोने alpha आपका कितना है minus 3 equation के first page पर चलते हैं तो आप यहां देखेंगे C आपके पास 12 है ठीक है और C आपके पास 1 है तो आपका C आपके पास 12 है और A आपके पास 1 है आप देखें sum और product निकालना दोनों ही जरूरी है अगर आप दोनों में से एक भी चीज नहीं निकालते तो आपको नहीं पता लएगा कि इसके zeros correct हमने निकाले है यह नहीं निकाले सब्सक्राइब करते हैं और किस तरह से हम लोग रिलेशन फाइंड आउट करते हैं तो बिल्कु सिंपल सा मैथर था कुछ मुश्किल नहीं था आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा अगर इसके बाद यह आपको कोई डाउट लगता है तो आप मुझे comment section में बता सकते हैं सब्सक्राइब करते हम लोग अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू और बाई बाई